नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल एक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं मोबाल और केंपूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारे वीडियो से लेकर आता रहता हूं अगर आप हमारे चैनल पर नए है और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त बैल लाइकन को ज़रूर पैस कीजिएगा ताकि आपका हमारे लेटिस वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल मि हाई दोस्तो आज के वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं जैसा कि आपने थम्नेल में देखा होगा कैसे आप किसी भी Google Form का QR कोड बना सकते हैं और QR कोड करेगा क्या दोस्तो QR कोड जो है आप जैसे QR कोड को स्कैन करेंगे तो वह Google Form ओपन हो जाएगा आपको उसके लिंक की भी टेंशन नहीं रहेगी लिंक याद भी नहीं करना पड़ेगा कॉपी बेस्ट भी नहीं करना पड़ेगा और यह Google Form का QR कोड बनाते कैसे हैं यह मैं स्वीडियो में बताने वाला हूँ हम दोस्तों पहले फॉर्म पर चलते हैं आपने माली जी जो फॉर्म बना र कीजे हैं आप करना क्या है यह आप ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ पर जो शेर दिस पेज लिखा रहा है इस पर आप जैसी क्लिक करेंगे दोस्तों तो देखिए कुछ ऑप्शन सा रहे हैं कॉपी कर सकते हैं आप इसकी लिंक को आप किसी दूसरे डिवाइस पर सेंड कर सक करते हैं आप social media की links पर click कर सकते हैं तो यहां से यह जो यह हैं इन media पर जो है social media पर यह share हो जाएगा तो दोस्तों create करता हैं यह मैंने create QR code पर यहां click कर दिया है अब आप ध्यान से देखिए यहां पर एक link भी generate हो गई है और यह QR code इस Google form का QR code बन गया है अब मुझे करना क्या है यहां से यह download कर लेना है यह देखिए download करके यहां पर आ गया है मैं इसको जो है यहां से cut करके desktop लेकर चलता हूं और आपको बताता हूं कि आपको यह process कैसे करना है हम इसको यहां पर ले आते हैं desktop पर यह आ गया है आप दोस्तों को यह word की file खो लिए और उस word की file में जो है आप जैसे उसको open करेंगे open करने के बाद यह मैं blank document ले लेता हूं और मैं यहां पर लिख देता हूं quick response for sign up हमारा जो form था वह आप देख सकते हैं sign up के लिए था तो मैंने यहां से लिख दिया है quick response for sign up और यह इस तरीके से हमने यहां पर इसको heading दे दिया है दोस्तों अब आपको करना क्या है यहां पर उसको जो है copy कर लेना है मैं यहां से इसको copy कर कर देता हूं देखिए मैंने यहां से पेस कर दिया है आप जो है साइज अच्छे से बड़ा लीजिए जो भी आपको जितना लगता कि एक a4 size के पेस पर आपको साइज करना चाहिए वह साइज जो है आप आसानी से देखिए इस-स तरीके से यह मैंने इसका साइज बड़ा लिया है आप जैसे ही यहां पर प्रिंट के ऑप्शन पर देखेंगे तो यह देखिए यह प्रिंट हो चुका है और यहां पर लिखा रहा है को एक रिस्पॉंस फॉर साइन अप और यह क्यूआर कोड आप जो है इसका प्रिंट आउट निकाल कर आप इ साइन अप करने के लिए लोगों को कोई दिकत ना आए वह है गूगल क्रोम पर जाकर जो है उसका कैमरा इस्तमाल करने के बाद यहां से स्कैन करें और स्कैन करने के बाद डारेक्ट यह फॉर्म ओपन हो जाएगा उन्हें बहुत बड़ी लिंक को कॉपी पेस नहीं करना प करने के बाद की वार कोड़ पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो यह की वार कोड़ जो है समधित गूगल फॉर्म का तुरंद बन जाता है तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा समझ आया होगा अच्छा लगा होगा आप इस वीडियो को शेय क्युक्त